Hello guys, my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, jrtutorials में। ओके, सो कैसे हैं सब लोग? बढ़िया एकदम। पढ़ाई कैसे चल रही है? बढ़िया चल रही है एकदम। ओके, सो आज हम लोग क्या स्टार्ट करने वाले हैं? आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं okay motion in a two dimension. आज हम लोग किसकी बात करने वाले हैं? आज हम लोग बात करने वाले हैं motion in a two dimension की बात करने वाले हैं। ओके, सो क्या होता है motion in a two dimension? Okay, क्या होता है motion in a two dimension? Okay, अगर टू डायमेंशन की बात करें तो जब कभी भी, जब कभी भी मेरा motion X axis as well as Y axis, दोनों एक्सिस में जब वो मोशन हो, तब जो मोशन होता है उसको हम लोग बोलते हैं motion in a two dimension. Okay, like जब प्लेन उड़ता है, तुम लोगों ने देखा रहेगा, ओके, जब प्लेन टेक ऑफ लेता है तो प्लेन टेक ऑफ कैसे लेता है? देखो वो एक्स एक्सिस में भी ट्रैवल कर रहा है एज वेल एज वो ऊपर भी जा रहा है, मतलब वहां पे दो मोशन हो रहा है, वहां पे अलोंग एक्स एक्सिस के अलोंग भी मोशन हो रहा है और अलोंग वाई एक्सिस के भी मोशन हो रहा है। तो जब कभी भी ऐसा होगा so that motion is called as two dimensional motion. Okay, circular motion is also a best example. जब कभी भी सर्कुलर मोशन होता है, मान लो यहां पे कोई सर्कुलर मोशन हो रहा है, तो देखो सर्कुलर मोशन में क्या हो रहा है, अगर यहां पे कोई पार्टिकल है वो क्लॉकवाइज सर्कुलेट हो रहा है, तो देखो वो एक्स एक्सिस में भी जा रहा है, वाई एक्सिस में भी जा रहा है। देखो यहां पे अब जैसे यहां पे आया, देखो एक्स एक्सिस में वो आगे बढ़ रहा है, वाई एक्सिस में वो नीचे आ रहा है। जैसे वो यहां पे आएगा एक्स एक्सिस में वो पीछे बढ़ रहा है और वाई एक्सिस में भी वो पीछे बढ़ रहा है। यस और नो? मतलब क्या है? मतलब ये है कि जब कभी भी दो डायमेंशन में मोशन हो, that motion is called as, that motion is called as two dimensional motion. Okay, इसके दो एग्जांपल हैं जो हम लोग पढ़ने वाले हैं। ऐसे तो बहुत एग्जांपल है, बट जो हम लोग पढ़ने वाले हैं that is two example. One is nothing but a projectile motion and another is nothing but a circular motion. Okay, हम लोग यहाँ पे दो टॉपिक पढ़ेंगे जो कि महत्वपूर्ण टॉपिक है। पहला है प्रोजेक्टाइल और सेकंड है सर्कुलर। ओके, तो उससे पहले हम लोग देख लेते हैं कि क्या होता है टू डायमेंशनल मोशन, क्या क्या इसके अंदर प्रॉपर्टीज हैं, क्या क्या इसके अंदर टर्म्स यूज होते हैं। ओके, जैसे लीनियर मोशन में टर्म्स यूज होते थे ना, डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, वैसे इसके अंदर भी यूज होते हैं। तो वो कौन कौन से हैं वो हम लोग सब देखेंगे। Okay, so let us start with the topic. Book और पेन उठा लो फटाफट, बैठ जाओ। ओके, पूरा एक वन शॉट वीडियो देख लेना, मस्त मजेदार वीडियो बनने वाला है। ओके, अगर वीडियो तुमको पसंद आ रहा है तो ऑब्वियसली वीडियो को लाइक कर लेना। ओके, शेयर तो करना ही करना है, और चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ओके, चलो तो स्टार्ट करें। तो अगर हम लोग two motion in a plane की बात करें तो motion in a Plane का मतलब क्या होता है? Motion in a two dimension, that is x direction में, में और as well as Y direction में मोशन। ओके, तो कंसीडर करो यहाँ पे एक पार्टिकल है, ये जो ब्लू कलर, ये जो ब्लू कलर से दिख रहा है, ये ब्लू कलर से तुम्हारा जो पार्टिकल है वो पार्टिकल का पाथ है। सो पार्टिकल का हम लोग दो पोजीशन कंसीडर करेंगे। Let us consider P position and Q position, दो पोजीशन हम लोग कंसीडर करेंगे। सो, अगर मैं पी पोजीशन देखने जाऊं तो पी पोजीशन के लिए मेरा जो पोजीशन वेक्टर है that is R one. So R one, R one क्या बन जाएगा देखो जरा, R one vector is nothing but क्या बनेगा, X one I cap plus Y one J cap.
अब ये कहां से लिखा, अगर जी उन्होंने डायरेक्टली ये चैप्टर पे जंप मारा है तो I will suggest कि सबसे पहले जाओ, इसके पहले टॉपिक है मैथमेटिकल मेथड, वहां पे हम लोग ने स्केलर और वेक्टर अच्छे से खत्म किया है, वहां पे हम लोग ने डिस्कस किया है कि क्या होता है पोजीशन वेक्टर और कैसे लिखते हैं पोजीशन वेक्टर, वहां पे वेक्टर की सारी कहानी कंप्लीटली डिस्कस हुई है। तो पहले जाओ वो वाला टॉपिक देखो और बाद में यहाँ पे जंप करो। ओके, सो यहाँ पे मेरे को R1 मिल गया, R1 can be written as x1 i cap plus y1 j cap. अगर मैं R2 vector देखूं for the Q position, Q particle के लिए अगर मैं देखूं R2 vector, तो R2 vector क्या हो जाएगा देखो जरा, R2 vector is nothing but x2, that is x2 i cap plus y2 j cap, हाँ या ना? ओके, बट मेरे को ना ही R1 चाहिए ना ही R2 चाहिए, मेरे को तो R1 माइनस R2 चाहिए, मेरे को तो distance between P and Q चाहिए ना। सो P and Q क्या हो जाएगा, P1 P and Q हो जाएगा that is R1 minus R2, that is change in displacement, हाँ या ना? What is change in displacement, that is R2 minus R1, हाँ सॉरी R1 minus R2। तो क्या हो जाएगा R1 minus R2, जरा देखो तो, अगर R1 में से R2 को माइनस करूंगा तो this minus this, that is x1 i cap plus y1 j cap minus क्या हो जाएगा R2, x2 i cap plus y2 j cap, हाँ या ना? बात समझाइए। अब क्या करो, x2 को x2 के साथ ला दो, x1 और x2 को एक साथ क्या मिलेगा, x1 minus x2 i cap, यहां पे क्या आ जाएगा plus y1 minus y2 j cap. अब ये x1 minus x2 रहे, y1 minus y2 रहे, डजेंट मैटर, हमेशा याद रखना बड़े में से माइनस छोटा करेंगे, हमेशा याद रखना फाइनल माइनस इनिशियल करेंगे। ओके, यहां पे इस, इस चीज को मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। This can be written as that is R x, ये x का कंपोनेंट हो जाएगा into i plus R y, ये y का कंपोनेंट हो जाएगा इंटू जे। क्लियर, समझा? This is nothing but a displacement. यहां पे जो डिस्प्लेसमेंट रहेगा वो x और y के फॉर्म में रहेगा, जो कि वेक्टर के फॉर्म में रहेगा, i और j के फॉर्म में रहेगा। इसीलिए यहाँ पे i j समझना बहुत जरूरी है। तो i j अगर नहीं समझ में आ रहा है भाई क्या है i क्या है j क्या है, इसमें हम लोग ज्यादा k की बात नहीं करेंगे। So these are the unit vector, okay, along x axis, y axis and z axis. और ये ऑलरेडी हम लोग ने डिस्कस किया हुआ है इसके प्रीवियस चैप्टर में, which is nothing but a mathematical method. Playlist में पूरा का पूरा आ, ये वीडियोस अवेलेबल हैं, तो वहां पे जाओ, पहले वो रेफर करो और बाद में यहाँ पे जंप मारो। डायरेक्टली यहाँ पे जंप मारोगे तो तुमको समझ में नहीं आएगा, ये याद रखना। क्लियर, समझ में आया कि डिस्प्लेसमेंट कैसे आया? This is nothing but a displacement of a particle in two dimensional. Okay, दो डायमेंशन में जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस दोनों का डिस्प्लेसमेंट होगा, सिर्फ एक्स और या सिर्फ वाई की डिस्प्लेसमेंट की बात नहीं होगी यहाँ पे, यहाँ पे दोनों एक्सिस के डिस्प्लेसमेंट की बात होगी। क्लियर, बात समझ में आया? इसके बाद हम लोग देखेंगे that is the velocity.
देखा था ना हम लोगों ने, डिस्प्लेसमेंट देखा था, वेलोसिटी देखा था, फिर एक्सेलरेशन देखा था। तो यहां पे भी हम लोग बात करेंगे वेलोसिटी की बात करेंगे। ओके, सो क्या होता है वेलोसिटी? अब वेलोसिटी क्या होता है, इसके पहले वाला टॉपिक है, इसके पहले वाला जो है लेक्चर है, लाइक लेक्चर नंबर वन और लेक्चर नंबर टू, वो देख लो, पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। क्या होता है वेलोसिटी, क्या होता है स्पीड, क्या होता है एक्सेलरेशन। हम लोग बात करेंगे वेलोसिटी इन टू डायमेंशन की। Okay, so velocity in two dimension, velocity in two two dimension. Okay, so मेरे को पता है व्हाट इज वेलोसिटी। अगर मैं देखने जाऊं तो वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है? वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम, या फिर let us consider change in displacement by change in time. Okay, but what is change in displacement? भाई यहाँ पे एक ही चेंज इन डिस्प्लेसमेंट लग रहा है क्या? ना ना ना, यहाँ पे दो लग रहा है। दो कौन कौन से? एक अलोंग एक्स एक्सिस और दूसरा अलोंग वाई एक्सिस। तो यहाँ पे अगर मैं डिस्प्लेसमेंट देखने जाऊं तो डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा? वी का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? यहाँ पे वी का फॉर्मूला हो जाएगा that is nothing but x R x i cap plus R y j cap, बराबर R x i cap plus R y j cap whole divide by change in time. अब ये चेंज इन टाइम को थोड़ा सा स्प्लिट कर दो, क्या मिलेगा? That is R x divide by delta t i cap plus R y delta t j cap. इसको क्या बोलेंगे? This is nothing but a displacement in x direction divide by time. तो displacement in x direction divide by time can I write velocity in x direction i cap plus ये क्या है देखो, displacement in y direction divide by time. तो डिस्प्लेसमेंट डिवाइड बाय टाइम क्या होता है? वेलोसिटी। बट कौन से डायरेक्शन की बात हो रही है? वाई डायरेक्शन की बात हो रही है। तो यहां पे क्या हो जाएगा? यहां पे हो जाएगा वी वाई जे कैप, हाँ या ना? तो यहां पे अगर मैं देखने जाऊं तो यहां पे भी मेरा जो वेलोसिटी है वो भी दो कंपोनेंट में बटा होगा, एक आई कंपोनेंट में बटा होगा जो कि एक्स डायरेक्शन के अलोंग होगा, दूसरा जे कंपोनेंट में बटा होगा जो कि वाई डायरेक्शन के अलोंग होगा। क्लियर? अगर थर्ड एक्सिस आता है तो थर्ड एक्सिस में यहाँ पे जे भी, के भी लग जाएगा, बट हमको थर्ड एक्सिस का क्वेश्चन नहीं आते, हमको मात्र दो ही क्वेश्चन आते हैं आई और जे के। ओके, अब मान लो कि इसका मैग्नीट्यूड पूछ ले, अगर मान लो डिस्प्लेसमेंट का भी मैग्नीट्यूड पूछ ले, ओके, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट है, डिस्प्लेसमेंट का भी मैग्नीट्यूड, ये तो वेक्टर के फॉर्म में है ना, ये तो वेक्टर के फॉर्म में है, ये जो है वो इन वेक्टर फॉर्म है। तो अगर मेरे को अगर इसका कोई मैग्नीट्यूड पूछ लेगा तो हम लोग ने मैग्नीट्यूड निकालना सीखा था वेक्टर में, हम लोग ने मैग्नीट्यूड निकालना सीखा था। कैसे निकालते थे मैग्नीट्यूड, जरा बताओ तो, वीडियो पॉज करो और मेरे को बताओ कैसे निकालते थे magnitude. Magnitude of R vector अगर हम लोग को निकालने बोला तो कैसे निकालेंगे? दैट इज आई के कंपोनेंट का स्क्वायर, दैट इज एक्स के कंपोनेंट का स्क्वायर प्लस वाई के कंपोनेंट का स्क्वायर, हाँ या ना? अगर इसका डायरेक्शन निकालना था तो डायरेक्शन कैसे निकालते थे? Theta is equals to tan inverse, हाँ या ना, वाई का component that is R y divide by x का कंपोनेंट दैट इज आर एक्स, ऐसे निकालते थे ना। और ये जो थीटा बनता था ये किसके विथ रेस्पेक्ट टू बनता था? ये with respect to x axis पे बनता था, हाँ या ना?
जो भी डिनोमिनेटर में रहेगा उसके विद रिस्पेक्ट टू से एंगल बनेगा। ये चीज हम लोग ने डिस्कस की थी कि नहीं की थी? यस और नो? तो सेम मैग्नीट्यूड ऐसे वेलोसिटी का भी निकालना है। वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड के लिए कुछ अलग से रॉकेट साइंस लगने वाला नहीं है भाई, सेम टू सेम निकालना है। अगर कि कोई बोल दे कि इसका मेरे को मैग्नीट्यूड निकालना है तो इसका मैग्नीट्यूड कैसे निकलेगा? सेम तो ऊपर कर देते थोड़ा सा, एक मिनट, ओके चलो। अब अगर कोई इसका मेरे को मैग्नीट्यूड निकालने बोले तो वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कैसे ही निकलेगा? Magnitude of velocity is nothing but under root, under root V x का स्क्वायर प्लस वी वाई का स्क्वायर, हाँ या ना, समझा? ओके, अगर हम लोग देखने जाए तो कैसे निकलेगा? We x का स्क्वायर प्लस वी वाई का स्क्वायर। और मान लो कि मेरे को पूछ लिया कि भाई वेलोसिटी का डायरेक्शन बताओ, वेलोसिटी का direction with respect to x axis बताओ, तो सेम कहानी, कुछ अलग फॉर्मूला नहीं। That is theta is equals to tan inverse क्या हो जाएगा? वी वाई बाय, मतलब y component divide by x component, हाँ या ना? That is y component divide by x component, this is nothing but angle. और ये किसके साथ बनेगा? ये बनेगा विथ रिस्पेक्ट टू किसके साथ? With respect to x axis के साथ, याद रखना। ओके, ये तो एवरेज की कहानी हुई। अगर मान लो कि तुमको आ गया कि भाई इंस्टेंटेनियस बताना है, तो इंस्टेंटेनियस के लिए भी कोई टेंशन वाली बात नहीं है, इंस्टेंटेनियस के लिए भी सेम ही फॉर्मूला बनेगा, बस वहां पे एवरेज की जगह क्या बनेगा? वहां पे एवरेज की जगह इन द फॉर्म ऑफ क्या बनेगा? डिफरेंशियल बनेगा। तो डिफरेंशियल के फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं इसको? हम लोग लिख सकते हैं dx by dt i cap plus dy by dt j cap, हाँ या ना? तो ये डिफरेंशियल के फॉर्म में हो गया। ये है वेलोसिटी ना, देखो ये कुछ नहीं है, ये तुम्हारा vx है, ये कुछ नहीं है, ये तुम्हारा vy है। ओके, dx by dt क्या होगा? Velocity, rate of change of displacement with respect to time. तो ये वही तो है, rate of change of displacement with respect to time. ये क्या है? Rate of change of displacement in y direction with respect to time. तो अगर इंस्टेंटेनियस पूछ लिया तो इंस्टेंटेनियस के लिए यही कहानी लगा देना, कुछ एक्स्ट्रा लगाने की जरूरत नहीं है। बात समझ में आ रही कि नहीं समझ में आ रही है? वेलोसिटी समझ में आया टू डायमेंशन में? बस यहां पे ध्यान क्या देना है, यहां पे ध्यान देना है कि हम लोग हमेशा दो डायरेक्शन की बात करेंगे, मतलब एक्स डायरेक्शन की बात करेंगे as well as y direction की बात करेंगे। ओके, इसलिए यहां पे हम लोग हमेशा हमेशा मैग्नीट्यूड निकालने के लिए अंडर रूट वाला फॉर्मूला लगाएंगे, लाइट समेशन वाला। ओके, क्लियर? बात समझ में आ गई एवरीवन? पक्का पक्का? ओके ठीक है, चलो नेक्स्ट नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे एक्सेलरेशन की। नेक्स्ट हम लोग क्या बात करेंगे? एक्सेलरेशन की। अब मेरे को लगता है एक्सेलरेशन तुम लोग खुद से लिख सकते हो, मेरे को ऐसा लग रहा है, जहां तक लग रहा है एक्सेलरेशन तुम लोग खुद से लिख सकते हो, एक्सेलरेशन डिफाइन कर सकते हो ना भाई। क्या ही होता है एक्सेलरेशन, जरा बताओ तो, तुम लोग बताओ एक्सेलरेशन क्या ही होता है? Acceleration is nothing but change of velocity divide by change of time, है ना? Change of velocity divide by time. Change of velocity कैसे निकालेंगे देखो जरा, चेंज ऑफ वेलोसिटी कैसे निकालेंगे? सो एक्स डायरेक्शन का वेलोसिटी का चेंज और वाई डायरेक्शन का वेलोसिटी का चेंज, मतलब Change of velocity in x direction plus change of velocity in y direction divide by change of time, है ना। इसको स्प्लिट कर दो, देखो क्या मिलेगा, तो change of velocity in x direction divide by time, यहां पे क्या मिलेगा, change of velocity in y direction divide by time. और ये क्या ही रहेगा, ये आई कैप रहेगा और ये क्या रहेगा, ये जे कैप रहेगा, ये आई कैप रहेगा, ये क्या रहेगा, ये जे कैप रहेगा। यूनिट वेक्टर है, लगाना बहुत जरूरी है। यूनिट वेक्टर उसका डायरेक्शन बताएगा। ये तो मैग्नीट्यूड की कहानी बता रहा है ना, डायरेक्शन भाई किसके अलोंग है, एक्स एक्सिस के अलोंग है, वाई एक्सिस के अलोंग है, जेड एक्सिस के अलोंग है, ये कहां से पता चलेगा, ये पता चलेगा यहां से। बात समझ में आ रही कि नहीं समझ में आ रही है? ओके, तो क्या ही होता है change of velocity with respect to time होता ही क्या है, change of velocity with respect to time is nothing but acceleration. यही तो है एक्सेलरेशन। तो ये हो गया मेरा एक्सेलरेशन अलोंग एक्स एक्सिस और ये हो जाएगा मेरा एक्सेलरेशन अलोंग वाई एक्सिस, हाँ या ना। ये हो गया मेरा acceleration, that is the average acceleration. अब अगर मेरे को इसका कोई मैग्नीट्यूड निकालने बोलते तो सेम प्रोसेस, भाई मैग्नीट्यूड निकालने का कोई अलग प्रोसेस तो है नहीं। तो यहां पे मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर क्या ही हो जाएगा, under root of A x square plus A y का स्क्वायर। अगर मेरे को कोई डायरेक्शन निकालने बोलते तो क्या ही हो जाएगा, theta is equals to tan inverse A y by A x, हाँ या ना, समझा। और किसके विथ रेस्पेक्ट टू से होगा, with respect to the x axis. किसके विथ रेस्पेक्ट टू से होगा, with respect to the x axis. बात समझ में आ रही कि नहीं समझ में आ रही एवरीवन? पक्का समझ में आया कहां से बना ये कहानी? ओके, सेम है, बस वही वेलोसिटी को डिवाइड बाय टाइम कर दिया। देखो इसके पहले जो हम लोग कर रहे थे वो सिर्फ वन डायमेंशनल वेलोसिटी को ले रहे थे, यहां पे टू डायमेंशनल वेलोसिटी को लेंगे, मतलब अलोंग एक्स एक्सिस और अलोंग वाई एक्सिस, और उसको डिवाइड करेंगे किससे, उसको डिवाइड करेंगे टाइम से, हाँ या ना। अगर मेरे को मान लो डिस्प्लेसमेंट गिवन है और मेरे को निकालना है वेलोसिटी, तो भाई डिस्प्लेसमेंट लो, एक्स एक्सिस का डिस्प्लेसमेंट लो प्लस वाई एक्सिस का डिस्प्लेसमेंट लो, डिवाइड बाय टाइम कर दो, you will get the answer, you will get the answer definitely. बात समझ में आई, एक्सेलरेशन समझ में आया एवरीवन, पक्का? ओके चलो आगे बढ़ते हैं। अगर कुछ डाउट आ रहा है, नहीं समझ में आ रहा है, कमेंट सेक्शन में बता दो, हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलो नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें, आगे अगर हम लोग बात करें तो हम लोग बात करेंगे equation of motion in two dimensional. देखो इक्वेशन ऑफ मोशन हम लोग ने वन डायमेंशनल में डिस्कस कर लिया है। देयर आर थ्री काइनेमेटिक्स इक्वेशन जिससे मेरा मोशन सॉल्व होता है। ओके, थ्री काइनेमेटिक्स इक्वेशन है हमारे पास। कौन कौन सा इक्वेशन है जरा बताओ तो, तुम लोग को ऑलरेडी पता है, that is v is equals to u plus a t. हाँ है ना, ये प्लस है, ये प्लस है, plus. Next s equals to u t plus half a t square. Next last वाला क्या है, v square is equals to u square plus two a s.
यही है ना, यही तीन काइनेमेटिक्स इक्वेशन है। अब यही तीन काइनेमेटिक्स इक्वेशन को हम लोग टू डायमेंशन में भी यूज कर सकते हैं और बहुत बेहतरीन तरीके से यूज कर सकते हैं। कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है, कुछ अलग इक्वेशन नहीं है, यही तीन इक्वेशन हमको काम आने वाला है। बस ध्यान क्या देना है वो समझो। यहाँ पे एक चीज का ध्यान देना है, क्या ध्यान देना है, अगर हम लोग एक्स एक्सिस की बात कर रहे हैं, अगर हम लोग सब्सटीट्यूट कर रहे हैं एक्स डायरेक्शन की वेलोसिटी, तो हम लोग वाई डायरेक्शन का एक्सेलरेशन नहीं ले सकते, हम लोग वाई डायरेक्शन का डिस्प्लेसमेंट नहीं ले सकते, याद रखना। यहाँ पे यही चीज एक ध्यान देना है, यहाँ पे यही एक चीज ध्यान देना है कि अगर हम लोग एक्स डायरेक्शन की चीजें को निकाल रहे हैं तो उसके लिए हमको इस्तेमाल सिर्फ एक्स डायरेक्शन के कंपोनेंट को ही करना है। अगर हम लोग वाई डायरेक्शन की चीजों को सॉल्व कर रहे हैं तो उसके लिए हम लोग को सिर्फ इस्तेमाल करना है वाई डायरेक्शन की चीजें। हाँ, टाइम दोनों के लिए सेम होगा, टाइम फॉर एक्स डायरेक्शन और as well as for Y direction, the time will be same. Okay, मान लो कि यहाँ पे, यहाँ पे एक बॉडी है, इसको समझने की कोशिश करो, इसको फील करने की कोशिश करो। यहाँ पे एक बॉडी है, अब ये बॉडी एक्स डायरेक्शन में पांच मिनट के लिए चली तो वाई डायरेक्शन में के लिए पांच मिनट के लिए चलेगी, हाँ या ना? मतलब दोनों डायरेक्शन में टाइम तो सेम ही होगा ना। अगर ये बॉडी यहां से यहां पहुंची और यहां से यहां पहुंचने में उसको पांच मिनट लगा, मतलब एक्स डायरेक्शन में भी वो पांच मिनट चली और वाई डायरेक्शन में भी वो पांच मिनट ही चली ना, तो टाइम दोनों जगह सेम होगा। चेंज क्या होगा? डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी और एक्सेलरेशन। ओके, सो अगर हम लोग देखने जाए सो फॉर एक्स एक्सिस, अगर इसी इक्वेशन को मेरे को लिखना रहे तो क्या लिख सकता हूं, देखो जरा। तो फॉर एक्स एक्सिस अगर इसी इक्वेशन को लिखना रहे for x direction, for x direction तो क्या ही लिख दूंगा, देखो जरा, सेम इक्वेशन है, कैसे चेंज हो जाएगा, vx is equals to ux plus ax into time, sx is equals to ux into time plus half ax t square, और vx square is equals to ux square plus two a x s x. मतलब सारे के सारे x डायरेक्शन की बात हो जाएगी, सारे के सारे x डायरेक्शन की बात हो जाएगी, y डायरेक्शन में कुछ भी नहीं रहेगा, कुछ भी y डायरेक्शन में नहीं रहेगा सिवाय टाइम को छोड़ के। टाइम दोनों के लिए सेम रहेगा, x के लिए भी सेम रहेगा और y के लिए भी सेम रहेगा, यस और नो? ओके, चलो अगर मैं y डायरेक्शन की बात करूं तो for y direction, for y direction के लिए क्या हो जाएगा, देखो जरा, y डायरेक्शन के लिए हो जाएगा that is vy is equals to uy plus ay into t। ये मेरा पहला इक्वेशन हो गया, हाँ या ना? सेकंड इक्वेशन क्या हो जाएगा, देखो जरा, सेकंड इक्वेशन हो जाएगा sy is equals to क्या हो जाएगा, देखो जरा, uy into t plus half a y into t। हाँ या ना, देखो जरा, दिख रहा है, दिख रहा है अभी? ओके, नहीं तो तुम लोग बोलोगे सर आप बोर्ड के सामने आ गए, अभी देखो। ओके, थर्ड इक्वेशन क्या हो जाएगा, देखो जरा, vy का square is equals to uy का square plus two a y s y. देखो ये दोनों इक्वेशन में कुछ भी फर्क नहीं है, ये तीनों में कुछ भी फर्क नहीं है, ये ये और ये तीनों के तीनों सेम ही हैं, बस जो डायरेक्शन है, जिस डायरेक्शन, जिस एक्सिस के अलोंग बात होगी, जिस एक्सिस के अलोंग हम लोग प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, जिस एक्सिस के अलोंग हम लोग मोशन को स्टडी करेंगे, उसके हिसाब से, उसके हिसाब से हमारा जो वैल्यूज है वो चेंज होगा। अगर हम लोग एक्स डायरेक्शन की बात कर रहे हैं तो सारे के सारे एक्स डायरेक्शन आ जाएंगे, अगर हम लोग वाई डायरेक्शन की बात कर रहे हैं तो सारे के सारे वाई डायरेक्शन में आ जाएंगे। और ये याद रखना, ज्यादा करके हम लोग वाई डायरेक्शन का जो एक्सेलरेशन है ना, वो हम लोग एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पकड़ते हैं। ओके, वाई डायरेक्शन का जो एक्सेलरेशन है ना, ज्यादा करके हम लोग एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पकड़ते हैं, याद रखना मोस्ट ऑफ द केसेस में। ओके, जब बॉडी फ्री फॉल होगी तब, फ्री फॉल हम लोग पढ़ने वाले हैं, इसके बाद वाला जो टॉपिक रहेगा वो फ्री फॉल की ही कहानी रहेगी। तो अगर बॉडी फ्री फॉल हो रही है तो फ्री फॉल में क्या होता है, most of the time, most of the time क्या होता है, मोस्ट ऑफ द टाइम हम लोग का जो ए वाई है, मतलब वाई डायरेक्शन का जो एक्सेलरेशन है, वाई डायरेक्शन का एक्सेलरेशन होता है acceleration due to gravity, that is small g, जिसका वैल्यू हमको पता है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। क्लियर? बात समझ में आई सबको? एवरीवन पक्का? ओके, क्लियर हुआ topic, what is motion in two dimension? समझ में आया सबको what is motion in two dimension? अगर कुछ भी डाउट है तो तुम्हारे पास कमेंट सेक्शन है, कमेंट कर लो। ओके, अगर कुछ कंफ्यूजन है तो वहां पे कर सकते हो। मैं सजेस्ट करूंगा कि इसके पहले तुम लोग जो अपना मैथमेटिकल मेथड वाला जो टॉपिक है, जो स्केलर और वेक्टर वाला टॉपिक है, वो क्लियर कर लो। वो क्लियर करने के बाद यहां पे जंप मारो, डायरेक्टली जंप मारोगे बाउंसर जाएगा, कुछ नहीं समझेगा। क्लियर एवरीवन? समझ में आया? ओके, चलो। सो अगर तुम लोग ने वीडियो यहां तक देख लिया है तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और सब्सक्राइब तो करना ही करना है। ओके, अगर तुमको कुछ और कंफ्यूजन है, अगर तुमको कुछ और पूछना है तो तुम लोग मुझे Instagram पे डीएम कर सकते हो, मेरा आईडी तुम्हारे पास ऑलरेडी है, अगर नहीं है तो तुम लोग नोट डाउन कर लो, that is I Sanjeev underscore Pandey. Okay, तुम लोग वहां पे जाके मुझे पूछ सकते हो। ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कुछ कंफ्यूजन नहीं रहेगा तुम लोग को। ओके, चलो, सो ऑलवेज ओके, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much.